जय हिंद साथी, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हमारी STATIC GK चली हुई है, उसका पार्ट नंबर टू डिस्कस करने वाले हैं। और STATIC GK के टोटल पार्ट्स बनने वाले हैं उनतालीस। उनतालीस पार्ट्स के अंदर हम पूरी STATIC GK कवर कर जाएंगे और इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं। अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिए तो आप किसी भी एग्जाम में STATIC GK क्वेश्चन गलत नहीं करके आओगे, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है दोस्तों। ये जो क्वेश्चन है इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाने वाला। अगर national parks of india यानी कि भारत के राष्ट्रीय उद्यान से क्वेश्चन आता है तो दोस्तों, ठीक है दोस्तों, आज हम आपके सामने गवर्नर ऑफ द स्टेट्स का वीडियो लेके आने वाले थे, लेकिन एक जैसा पढ़ते पढ़ते आदमी थोड़ा बोर हो जाता है, तो कल उसका वीडियो लेके आएंगे, ठीक है। तो आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा गवर्नर ऑफ द स्टेट्स के बारे में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, national park of india Bharat के राष्ट्रीय उद्यान करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which of the following is located in Assam. निम्न में से कौन असम में स्थित है? कौन सा है भाई, बताइए फटाफट से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क काफी फेमस नेशनल पार्क है जो कि असम के अंदर है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड, और दोस्तों इसमें वो भी क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं जो नेशनल पार्क अभी रिसेंटली न्यूज़ के अंदर रहे हैं। काफ़ी बार एग्जाम में ऐसे नेशनल पार्क पूछे जाते हैं जो रिसेंटली न्यूज़ के अंदर रहते हैं, तो वो भी हमने यहाँ पर इंक्लूड आपके लिए कर दिए हैं दोस्तों, ठीक है। Second question, Sirohi national park is located in which state, which which state of India. Sirohi राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये है मणिपुर के अंदर, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। दोस्तों आप इस वीडियो को दो या तीन बार देखिएगा, अगर आप इतनी बार इस वीडियो को देखोगे तो आपको ये क्वेश्चन ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। Next question number third, Salim Ali national park is located in. Salim Ali राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, ठीक है, जम्मू और कश्मीर के अंदर सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है आपकी स्क्रीन पर, blank national park is located in Karnataka. राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में स्थित है, तो कौन सा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक के अंदर है भाई? Option B Nagarhole national park, ठीक है, ये कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर है, Kanha national park is located in which state. Kanha राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो बताइए भाई फटाफट से, आपके सामने ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, केरला और असम। दोस्तों कान्हा नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के अंदर, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर, Chandoli national park is located in which state of India. Chandoli राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो दीजिए इसका आंसर। दोस्तों चंदोली नेशनल पार्क है महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next question number seven, Simlipal national park is located in. Simlipal राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों सिमलीपाल नेशनल पार्क है उड़ीसा के अंदर। हमने काफ़ी बारी क्वेश्चन मॉक टेस्ट में भी डाला है, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन तो आपको याद करने ही पड़ेंगे, चाहे रट्टा मारो या लिख लिख के देखो, तो याद तो आपको करना पड़ेगा, या आप इनको रिलेट करके भी याद कर सकते हो। Nanda Devi national park is located in which state of India. Nanda Devi राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है?
तो दोस्तों काफ़ी फेमस नेशनल पार्क है जो कि उत्तराखंड के अंदर है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next question number nine, Bannerghatta national park is situated in. Bannerghatta राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है ऑप्शन डी, चाइना था। चाइना बहुत ही नाटक कर रहा था, इसीलिए इंडिया ने उसकी ऐप्स पर बैन लगा दिया दोस्तों, ठीक है। बनेरघट्टा कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर बैन लगा दिया, यानी Bannerghatta. Next question number ten आपकी स्क्रीन पर है, Pench. Pench national park is located in which state of India? Pench राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये है ऑप्शन ए। पेंच कहाँ पर लगाते हैं हम? मध्य में दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर है, in which Indian state we find the Kaziranga national park? Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान हमें किस भारतीय राज्य में मिल सकता है? तो दोस्तों ये मिलेगा हमें असम के अंदर दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next question number, Sanjay Gandhi national park located in. Sanjay Gandhi राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों संजय गांधी काफ़ी महान व्यक्ति थे, तो ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र। महान से बन गया महाराष्ट्र, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, महान हो या ना हो लेकिन हमें तो ये रिलेट करके याद करना है दोस्तों। Next, Hemis national park is related to which state of India? Hemis national park Bharat के किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों हिम कहाँ पर है? हिम कहाँ पर है इन स्टेट्स में से? जम्मू और कश्मीर के अंदर। हिम यानी बर्फ, बर्फ कहाँ पर है? जम्मू और कश्मीर में। ऑप्शन सी ए राइट हो जाएगा। Next, Periyar national park is located in which place of India? Periyar राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य, किस स्थान पर स्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। अरे यार, अरे यार से बन गया पेरियार, मुझे करेला नहीं खाना है, अरे यार मुझे करेला नहीं खाना है, तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो। Next question number fifteen, Dachigam national park is located in. Dachigam राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों अगर हमें गम लगता है तो हम क्या सोचते हैं, कोई अच्छी सी जगह पर घूम के आए। तो अच्छी सी जगह इनमें से कौन सी है? जम्मू और कश्मीर। गम, दाची गम, गम उठाना है पीछे वाला, गम लगेगा तो कहाँ पर जाएंगे? जम्मू और कश्मीर के अंदर। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next question, Bandipur tiger reserve and national park is located in. Bandipur tiger reserve और राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है कर्नाटक के अंदर। वही ट्रिक यहाँ पर अपनाइए। चाइना, चाइना जो था वो क्या कर रहा था? नाटक, नाटक कर रहा था, तो हमने उसकी ऐप पर बैन लगा दिया। बांध का आगे वाले बैन को आप उठा लीजिए, ठीक है। Option A right, option B right हो जाएगा। बांदीपुर कहाँ पर है? कर्नाटका के अंदर। Sundarban national park is located in which place? Sundarban राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? तो काफ़ी फेमस नेशनल पार्क है, सभी को याद होगा, पश्चिम बंगाल के अंदर। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। Next question number eighteen, Namdapha national park is located in. Namdapha राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है?
तो दोस्तों एक अरुण नाम का लड़का था, वो जाता है इंटरव्यू देने के लिए और वो इंटरव्यू में कुछ गड़बड़ कर देता है। तो मैनेजर आता है, वो बोलता है अरुण नाम का लड़का यहाँ से दफ़ा हो जाए, अरुण नाम का लड़का यहाँ से दफ़ा हो जाए। अरुण से बन गया Arunachal Pradesh, option A right हो जाएगा। Next question number 19, Gir national park is located in which place? Gir राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? तो दोस्तों ये है गुजरात के अंदर, फेमस नेशनल पार्क है, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाए, Gir Gujarat. Next, Ranthambore national park is located in, Ranthambore राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है राजस्थान के अंदर, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। रन से बन गया रणथंबोर और रे से बन गया राजस्थान। नेक्स्ट, ये भी फेमस है, Jim Corbett national park is located in which place? Jim Corbett national park किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों ये था भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को पहले किस नाम से जाना जाता था, उसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा इसका, Uttarakhand. Next, Keoladeo national park is located in, Keoladeo राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, राजस्थान। ठीक है, दो महिलाएं थी, बस में यात्रा कर रही थी, ठीक है, तो दूसरी वाली महिला ने पहली वाली महिला की जगह ले ली। तो यहाँ से इसको तोड़िए, कोई ले दियो को कोई ले दियो, कोई ले दियो, तो वो सभी से गुहार लगा रही थी, कोई ले दियो मेरा स्थान। ऑप्शन डी, राजस्थान से क्या बन गया? राजस्थान, कोई ले दियो मेरा स्थान। Next, Sariska national park is located in, Sariska राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों सरिस्का नेशनल पार्क है राजस्थान के अंदर, ये भी फेमस है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Bandhavgarh national park is located in which place? Bandhavgarh national park किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों यहाँ पर भी बैन आ रहा है, कभी आप बांदीपुर वाले बैन को यहाँ से रिलेट कर दो तो ये गलत हो जाएगा, ये आपको याद करना पड़ेगा बांधवगढ़। बांधवगढ़ ये है मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next question number 25, Kanchenjunga national park is located in, Kanchenjunga राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है सिक्किम के अंदर, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट करंट अफेयर का क्वेश्चन है भैया, the total number of national parks in India 2020 is, Bharat में 2020 में राष्ट्रीय उद्यानों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों ये है 105, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ये आने वाले एग्जाम से पूछा जा सकता है, अभी तक तो पूछा नहीं गया है, इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर डाला था। Next, is the state with the highest number of national parks in India, Bharat में राष्ट्रीय उद्यानों की सबसे अधिक संख्या वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों ये है मध्य प्रदेश, ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा।
Next, the smallest national park of India, Bharat का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, कौन सा है सॉरी? तो ये दोस्तों साउथ बटन नेशनल पार्क, ठीक है। साउथ बटन नेशनल पार्क कहाँ पर है? अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन टीसीएस का फेवरेट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा गया है। Keibul Lamjao national park KLNP is located in, Keibul Lamjao national park कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है ऑप्शन बी, मणिपुर के अंदर, ठीक है। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क कहाँ पर है? मणिपुर के अंदर। और ये वर्ल्ड का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। Dancing deer is found in which of the following state in India? Dancing deer Bharat के, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? तो दोस्तों ये जो डांसिंग डियर है ये केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में ही पाए जाते हैं और डांसिंग डियर को ही सांघाई डियर के नाम से भी जाना जाता है। टीसीएस ने क्वेश्चन पूछा था, Sangai deer is found in which national park of India, तो आंसर क्या आएगा? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। तो ये कहाँ पर पाए जाते हैं? मणिपुर के अंदर। Next question number thirty one, clouded leopard national park is located in which state? Clouded leopard national park किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये है त्रिपुरा के अंदर, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ठीक है। Next question number thirty two, Indravati national park is located in which state of India? Indravati राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये है छत्तीसगढ़ के अंदर। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ के अंदर। Next thirty three, the Rajbari national park R N P is located in which state of India? ये भी हाल ही में न्यूज़ में रहे ये राष्ट्रीय उद्यान, तो ये बताइए किस में है? ये है दोस्तों त्रिपुरा के अंदर। राजबारी नेशनल पार्क कहाँ पर है? त्रिपुरा के अंदर। Next question number thirty four, Mukurthi national park is located in which state of India? Mukurthi राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों राइट आंसर आएगा इसका तमिलनाडु। मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तमिलनाडु। ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया 2019 में। Rajaji national park is located in which state of India? Rajaji राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये है उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? उत्तराखंड के अंदर। उत्तराखंड वाले राष्ट्रीय उद्यान काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ज्यादातर उत्तराखंड वाले उठाता है एग्जाम में। Desert national park is located in which state of India? Desert national park Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो डेजर्ट सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? राजस्थान के अंदर, तो राजस्थान के अंदर ही है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next question number thirty seven, Valmiki national park is located in which state of India? Valmiki राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये है बिहार के अंदर, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने हमारा telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर ही आपको ये स्टैटिक जीके की जितनी भी पीडीएफ बनेंगी वो सारी वहीं पर प्रोवाइड करवाई जाएंगी। Dudhwa national park is located in which state of India? Dudhwa राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? फेमस है, इसका राइट आंसर आएगा उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। Next, Kaziranga national park is famous for, ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया 2019 के अंदर। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है?
तो ये है दोस्तों वन होर्न्ड रिनोसिरोज, एक सींग वाले गैंडे के लिए काजीरंगा नेशनल पार्क फेमस है और ये कहाँ पर है? असम के अंदर। Next, Periyar national park is famous for, जो कि केरला के अंदर है। तो ये किसके लिए फेमस है दोस्तों? एलिफेंट्स के लिए। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। दोस्तों अगर आप ये 45 क्वेश्चन याद कर लेते हो, अगर एग्जाम में नेशनल पार्क से क्वेश्चन आएगा तो इन्हीं से आएगा, इससे बाहर आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, ये अपनी गारंटी है। Next question number 41, Gir national park is famous for, Gir राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये गिर कहाँ पर है? गुजरात में, और ये लायंस के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि शेर। Next question number 42, Sundarban national park is famous for, Sundarban राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? सुंदरबन कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल के अंदर। तो किसके लिए फेमस है? The royal Bengal tiger. Option C right हो जाएगा। Next question number 43, Nameri national park is located in which state of India? ये अभी हाल ही में रिसेंटली न्यूज में रहा है, तो कहाँ पर है दोस्तों ये? दोस्तों ये है ऑप्शन डी, असम के अंदर। नमेरी राष्ट्रीय उद्यान है असम के अंदर। Next, the name of world's largest national park is, विश्व का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए। तो दोस्तों ये है ग्रीनलैंड के अंदर, north east Greenland national park, ठीक है, ये विश्व का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। Next, which of the which is only floating national park in the world, जो दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। ये क्वेश्चन आपने देखा भी होगा, अगर आपने 2019 में कोई भी एग्जाम दिया हो, एसएससी का दिया हो, तो ये क्वेश्चन पूछे गए थे। कौन सा है? तो दोस्तों पीछे हमने बताया था केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके most important 45 question national park of India से। कल आपको क्या करना है, गवर्नर ऑफ द स्टेट्स याद करके आने हैं, ताकि हम एमसीक्यू लगाएं, एमसीक्यू का जब वीडियो डालें तो आप उनको साथ के साथ सोल्व कर सको और उनका अच्छे से रिवीजन कर पाओ दोस्तों, ठीक है। टोटल उनतालीस वीडियो बनेंगे स्टैटिक जीके के, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके हम इनके अंदर कवर करेंगे। अगर आप इतना पढ़ लेते हो स्टैटिक जीके के अंदर तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, अगर स्टैटिक जीके से क्वेश्चन मैक्सिमम पूछे जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद।